जब हिंदू राजा पर प्रेम दीवानी होकर सती हुई एक मुस्लिम लड़की। बारहवीं सदी के अंतिम वर्षों में जालौर दुर्ग पर चौहान राजा कान्हड़ देव का शासन होता था। इनका पुत्र कुंवर बिरमदेव चौहान सारे राजपूताना में कुशल योद्धा था। छोटी आयु में ही कई युद्धों में अपनी सेना को विजय दिलाई थी। ब्रह्मदेव की ख्याति सुनकर उनके प्रभावशाली व्यक्तित्व और सुंदर शरीर को देखकर दिल्ली के बादशाह अलाउद्दीन खिलजी की बेटी शहजादी फिरोजा सताई का दिल ब्रह्मदेव पर आ गया और वो उनसे मोहब्बत करने लगी। शहजादी ने किसी भी कीमत पर ब्रह्मदेव से निकाह विवाह करने का तथा उन्हें अपनाने की जिद पकड़ ली। वो उस राजा से किसी भी कीमत पर शादी करना चाहती थी। शहजादी की ये बात सुनकर दिल्ली दरबार में विवाद मच गया था। काफ़ी सोच विचार के बाद अपना राजनैतिक फ़ायदा देख बादशाह खिलजी इसके लिए तैयार हुआ। खिलजी ने सोचा कि शादी के बाद वो उस राजा का पर कब्जा कर लेगा। शादी का प्रस्ताव जालौर दुर्ग पहुंचाया गया। ब्रह्मदेव ने तुरंत इस प्रस्ताव को ठुकरा दिया और कहा, मेरे मामा भाटी वंश से हैं और मैं खुद राजपूत चौहान एक मुस्लिम से कैसे शादी करूं? मेरे कारण मेरा वंश अपवित्र हो जाएगा। ऐसा कभी नहीं हो सकता। राजा के इनकार के बाद युद्ध का ऐलान हुआ। एक वर्ष तक मुस्लिमों की सेना जालौर पर घेरा लगाए बैठी रही। फिर युद्ध शुरू हुआ। किले की राजपूतानियों ने जौहर की रस्म निभाई। बाईस वर्ष की आयु में खुद ब्रह्मदेव केसरिया बना पहनकर सबसे आगे सेना का नेतृत्व कर रहे थे। इस भयंकर युद्ध में ब्रह्मदेव वीरगति को प्राप्त हो गए। मुस्लिम सेना ब्रह्मदेव का सिर दिल्ली ले गई तथा शहजादी के सामने रख दिया। तब शहजादी ने मस्तक को थाली में रखवाया और मस्तक से शादी करने की बात कही तो मस्तक अपने आप थाली से पलट गया। लेकिन शहजादी भी अपने वादे पर अडिग थी। शहजादी ने ऐलान किया कि शादी करूंगी तो ब्रह्मदेव से, वरना कुंवारी मर जाऊंगी। शहजादी फिरोजा ने अपने सच्चे प्यार को पाने के लिए मस्तक को अपने हाथ में लेकर यमुना नदी में कूद गई और ब्रह्मदेव के लिए सती हो गई। रानी ने राजा के लिए अपना जान दे दी।
ब्रह्मदेव ने अपना कर्तव्य निभाया और धर्म परायणता के लिए प्राण त्याग दिए। वही एक मुस्लिम शहजादी एक हिंदू राजा के प्रेम में इतनी कायल हो हुई कि उसके लिए अपनी जान तक दे दी। जी हाँ दोस्तों, मुस्लिमों का इतिहास है। धन्यवाद।